आदाब, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Pal Pal News के न्यूज़ रूम से मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. जंगल में मोर नाचा, जंगल में मोर नाचा, किसने देखा किसने देखा? जी हां, उसी ने देखा जिसे आज यूपी पुलिस ने ठोका। Vikas Dubey का आज जिस नाटकीय रूपांतरण, इसे नाटकीय रूपांतरण तो नहीं कह सकते, इसे ये जरूर कहेंगे कि 90 की दशक का कोई फिल्मी सीन चल रहा था और उस फिल्मी सीन को दोहराया गया जैसे मानो शूटिंग चल रही हो। जी हां, हिस्ट्री शीटर Vikas Dubey का एनकाउंटर कर दिया गया और उस एनकाउंटर के बाद सवाल खड़े होने चाहिए और सवाल क्यों ना खड़े हो इसके ऊपर भी मैं बात करूंगा। पर बात की जाए उन आरएसएस के दलाल पत्रकारों की जो तथाकथित कुछ लोगों को खुश करने के लिए, कुछ लोगों की बातें बताने के लिए इतने उत्सुक नजर आते हैं कि वो इस घटना पर यूपी पुलिस को शाबाशी देते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये वही आरएसएस के दलाल पत्रकार हैं। जब बाबरी मस्जिद केस की सुनवाई होती है तो सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट को लेकर के बैठते हैं और ये बताने की कोशिश करते हैं कि जमीयत उलमाए हिंद ने जो है बाबरी मस्जिद का सौदा कर दिया। ये वही आरएसएस के दलाल पत्रकार हैं और मुस्लिम चेहरे हैं जो तबलीगी जमातियों का इंसिडेंट होता है तो ये बताते हैं कि 200-250 तबलीगी जमाती गिरफ्तार हुए, पर वो गिरफ्तारी नहीं होती, उन्हें हॉस्पिटल क्वारंटाइन करके भेजा जाता है। ये वही आरएसएस के दलाल पत्रकार हैं जो खुल करके अपना संघी चेहरा कभी मुसलमानों को शतुरमुर्ग बनाते हैं तो कभी वो ये बताने की कोशिश करते हैं कि देखिए मौलाना साद साहब जो थे वो हलाला का काम करते हैं, वो तमाम बातें बताते हुए नजर आते हैं। ये वही आरएसएस के दलाल पत्रकार हैं जिनसे सावधान रहने की जरूरत है। कल को आपकी भी मुखबरी करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि बात यहां की जाएगी तो सिर्फ हिस्ट्री शीटर Vikas Dubey की। Vikas Dubey का आज एनकाउंटर किया गया और एनकाउंटर पर सवाल क्यों ना खड़े हों जिस पर मैंने बात की, क्योंकि कुछ तस्वीरें कुछ बातें ऐसी सामने आ रही हैं जिसके बाद यूपी पुलिस सवालों के घेरे में है। क्योंकि कल उज्जैन से महाकाल मंदिर से गिरफ्तारी होती है, या यूं कहिए कि Vikas Dubey सरेंडर करता है। Vikas Dubey की गिरफ्तारी होती है, गिरफ्तारी के बाद जो है शाम को 5 बजे तकरीबन कानपुर से पुलिस पहुंचती है इंदौर और इंदौर में पांच बजे के आसपास जब पहुंचती है यूपी पुलिस, साढ़े पांच बजे के आसपास Vikas Dubey को उनको सौंपा जाता है और बाकायदा सौंपने से पहले bullet proof jacket Vikas Dubey को पहनाई जाती है और Vikas Dubey को बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने का वीडियो भी बनाया जाता है। और अचानक महज आठ घंटे के अंदर उज्जैन से कानपुर आने से दो किलोमीटर पहले Vikas Dubey का एनकाउंटर हो जाता है। सवाल यहां यह खड़ा होता है, जो आरएसएस के दलाल पत्रकारों को पूछना था कि जब बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी गई थी तो bullet proof jacket Vikas Dubey ने क्या निकाल करके फेंक दी या निकाला गया, ये सवाल खड़ा होता है। पर यहां पर कोई सवाल पूछा नहीं जा रहा। Vikas Dubey के पास जब बुलेट प्रूफ जैकेट थी और अभी की कहानी को उठा करके आप बात करें तो पुलिस का कहना है कि चार गोलियां Vikas Dubey पर दागी गई हैं, उनके सीने पर गोली मारी गई है और कमर पर गोली दागी गई है। अगर सीने और कमर पर गोली दागी गई है तो बुलेट प्रूफ जैकेट के रहते हुए Vikas Dubey कैसे मर गया, या Vikas Dubey की बुलेट प्रूफ जैकेट को क्यों निकाला गया एम एनकाउंटर से पहले? ये कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं जिसके कटघरे में यूपी पुलिस है, जिसकी शाबाशी देते हुए तमाम आरएसएस के दलाल पत्रकार और गोदी मीडिया योगी सरकार के श्रेय पर यह सेहरा बांध रही है कि एक ऐतिहासिक कदम है, अपराधी का अंत जरूरी है, कानून को अपने हाथों में लें और किसी का भी एनकाउंटर कर दे। या तो आप खुद को कोर्ट, जज और संविधान समझने लगे हैं, जहां आप संविधान की धज्जियां उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं। मैं ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। शुक्रिया।